तो इन बच्चों को बहुत तहे दिल से बधाई इनके हार्डवर्क के लिए और इनकी निष्ठा के लिए। दूसरे चरण में मैं बधाई देना चाहूँगा इनके अभिभावक को, जिन्होंने इनका उत्साहवर्धन भी किया, साथ ही साथ इनके साथ लगे रहे दिन रात एक करके, इनको किसी भी प्रकार की तकलीफ़ का सामना नहीं करने दिया, वो भी सराहनीय है। और साथ ही साथ मैं अपने शिक्षकों को भी बधाई का पात्र मानता हूँ। क्यों? क्योंकि उन्होंने मार्गदर्शन अच्छे से किया, क्वेश्चन सॉल्व कराए और बच्चों को मोटिवेटेड रखा, जिसकी वजह से रिजल्ट संभव रहा। And we are feeling proud on these students, they have made me proud. This is really achievement for them, for me, for the school and for Shahganj city also, because we have given the district topper also in class 10th, and next year we are taking the place, we are going to give 12th topper again in the district.
सारे टॉपर्स के नाम उनके परसेंटेज बताना चाहेंगे आप?
जी, अंजलि यादव क्लास टेंथ से हैं और परसेंटेज इनका 97.8 है, जो ओवरऑल हम उनको 98 दे रहे हैं।
परसेंटेज
और आ, मान्या यादव क्लास ट्वेल्थ में 93.6 परसेंट, जिसको हमने 94 परसेंट राउंड फिगर में किया।
और बाकी टॉपर्स?
बाकी लिस्ट एक मुहैया आपको कराई जाएगी। और बाकी बच्चे ये हैं जिन्होंने अपना इंट्रोडक्शन भी दिया। आ, बहुत ही अच्छा लग रहा है वाकई में। एक शिक्षक के लिए पैसा या कोई पद मायने नहीं रखता है, यही अचीवमेंट है। साल भर में उसकी कमाई वही यही दिखाई देती है कि उसने क्या किया और क्या अचीवमेंट मिली।
आप जो बच्चों को क्या मैसेज देना चाहेंगे इस अवसर पे?
बच्चों को मैं मैसेज, एक चीज़ मैंने नहीं देखी इस रिज़ल्ट में कि जो बच्चे टेंथ में टॉपर रहे वो नीट, आईआईटी या जेई के चक्कर में मैंने ये देखा कि चीज़ें और ले डूबे। सॉरी, ये शब्द थोड़ा सा अन्यथा है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर एक लक्ष्य की प्राप्ति करें तो शायद लक्ष्य ज़्यादा अच्छा अचीव करेंगे। मैंने वही बच्चे जो टेंथ में टॉपर थे, अच्छा रिजल्ट लेके आ रहे थे, ट्वेल्थ में उनका परसेंटेज डाउन गया है। हो सकता है कहीं ना कहीं विद्यालय में भी कुछ कमी हो, मैं मानता हूँ, लेकिन सभी के अंकों में अगर कमी आ रही है, सभी बाहर जो जा रहे हैं बच्चे तैयारी करने, उनके अंकों में अगर कमी आ रही है तो कहीं ना कहीं ये मुद्दा बनता है। इस पे हमें सोचने के पहल करनी चाहिए। क्या हम बच्चों को ज़्यादा एक्स्ट्रा मोटिवेटेड करके हम उनकी तैयारी के तरफ मोड़ देते हैं और सीबीएसई का मार्क्स अछूता रह जाता है, सीबीएसई का टारगेट कंप्लीट नहीं हो पाता है, इस पे हमें ध्यान देना चाहिए। बच्चों, मैं आपको इन मीडिया, शाहगंज मीडिया के माध्यम से आपको संदेश देना चाहता हूँ कि पहले अपना प्रथम लक्ष्य को पाएँ, उसके बाद द्वितीय लक्ष्य पे जाएं। पता चले द्वितीय लक्ष्य और प्रथम लक्ष्य के बीच में द्वंद्व हो और हम किसी को भी ना पा पाएँ। तो इस चीज़ में हमें लक्ष्य की प्रायोरिटी बनानी चाहिए।
आप अभिभावक से क्या अपील करना चाहेंगे?
अपील ये करना चाहूँगा कि बच्चों को थोड़ा सा मार्गदर्शन अच्छे से करें। बच्चा जिद करेगा नहीं समझेगा, दोस्तों के चक्कर में भी रहेगा, बाहर जाने के चक्कर में उसके दिमाग में दस तरह की चीज़ें आएंगी। क्यों? क्योंकि उसके लिए रास्ता नया है। हमने तो दुनिया देखी, हम गार्जियन हैं, हम अभिभावक हैं, हम उनको गलत सही बता सकते हैं। हाँ, कठोर कदम लेने पड़ेंगे, लेकिन जब वो कठिनाई के दौर से जब बच्चा गुजरते हुए एक लक्ष्य अचीव करेगा तो वो आपको ही याद करेगा, अभिभावक को ही याद करेगा कि हाँ, मम्मी पापा ने सही राह दिखाई और आज हम यहाँ तक पहुँचे। और ऐसे कई सारे रिजल्ट्स हैं, माँ बाप इमोशंस में बह जाते हैं और बच्चों को थोड़ा सा फ्रीडम देने के चक्कर में उनका रिज़ल्ट ख़राब करते हैं और बाद में बच्चे फिर माँ बाप को बोलते हैं कि आपने अगर अच्छे से समझाया होता तो आज मेरी ये दशा नहीं होती। ये मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ। हमें लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रायोरिटी बनानी पड़ेगी कि पहले क्या फिर बाद में क्या।
आपकी जो है कि क्या कहना चाहेंगे जैसे कि बच्चे जो अपने टीचर से अपने फ्यूचर प्लान का नहीं शेयर करते हैं, नहीं समझ पाते हैं, तो किस तरह से अपने टीचर से और या अपने उन लोगों से जुड़े जिससे सही राय पा सकें?
देखिए, सही राय तभी मिल सकती है जब अभिभावक और टीचर और स्कूल मैनेजमेंट एक साथ एक मंच पे आए और पहले अपनी राय को एक करे, तब बच्चों तक वो राय जाएगी तो सही होगी। क्यों? क्योंकि बच्चा कभी अभिभावक से पूछेगा, कभी टीचर से पूछेगा, कभी मैनेजमेंट से पूछेगा, तो तीनों अगर मत अलग अलग रहेंगे तो बच्चा खुद ही कंफ्यूज होगा कि क्या सही है क्या गलत है, क्योंकि तीनों तो उसके लिए बहुत अहम भूमिका निभाते हैं। तो इसीलिए मैं ये चाहता हूँ, मैं आह्वान भी करता हूँ मैनेजमेंट और टीचर्स और अभिभावक एक साथ पहले बैठें, बात को सुनिश्चित करें कि क्या सही होगा क्या गलत होगा, और वही मत तीनों लोग एक साथ बोलेंगे तो बच्चा शायद उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस देगा।